बिल्य के अंदर अब धीरे-धीरे करोना की स्थिती बहतर होती जारी है उसी को देखते वे पिछले हफते से हम लोगोंने अन्लॉक करने की प्रक्रिया शुरू की थी यह ज़रूरी है कि अगर करोना की स्थिती बहतर हो रही है तो अर्थ व्यवस्था को वापस पट्री पिलाना भी बहुत जरूरी है पिछले हफ़ते हमने construction workers और factory ये दो sectors खोले थे पिछले एक हफ़ते से construction activities और factory दोनों खोले हुए हैं लेकिन करोना की स्थिती अभी control में है पिछले 24 घंटे में लगबग 400 के करीब case आये हैं 500 से भी कम हो गए अब cases 400 के करीब cases आये हैं और 0.5% के करीब positivity बची है संक्रमंदर बची है तो स्थिती काफी control में है और भगवान करें ऐसे control में रहे तो ये वाला जो lockdown पिछले हफ़ते एलान किया था वो सोमवार को सुभे 5 बजे तक है उसके आगे भी lockdown जारी रहेगा लेकिन काफी सारी और activities में रियायत दी जा रही है उनको खोला जा रहा है एक तो जितने बाजार हैं मॉल्स हैं उनको खोला जा रहा है odd even के basis पे कि आधी दुकाने एक दिन खुलेंगी आधी दुकाने दूसरे दिन खुलेंगी दूसरा जितने दिली में सरकारी दफतर हैं उन सरकारी दफतरों में group A officers जो हैं वो 100% काम करेंगे और group बाकी उसके नीचे वाले जो हैं वो 50% काम करेंगे लेकिन जो essential services में काम करने वाले करमचारी हैं वो 100% काम करेंगे और हर HOD decide करेगा कि किसको essential service कहना है और किसको 50% करना है और किसको 100% करना है जितने private offices हैं उन सभी private offices में 50% manpower के साथ वो खोले जा सकते हैं और लेकिन कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा लोग work from home करें और अपने private offices कोशिश करें अपने time को stagger करने की कि ताकि सब लोग एक साथ सड़क पे ना आए दूसरी ची जो stand-alone shops हैं और जो essential services provide करने वाली shops हैं वो odd even basis पे नहीं वो रोज खुलेंगे दिल्ली metro 50% capacity के उपर चारू की जा रही है और e-commerce के जरीए जो समान बेचने की प्रक्रिया है वो चालू रहेगी तो मोटे मोटे तोर पे ये चीजों की रियायत दी जा रही है और मैं उम्मीद करता हूँ इसके बाद देखेंगे कि आने वाले हफ़ते के अंदर भी करोना की स्थिती अगर काबू में रही तो और कई सारी एक्टिविटीज को फिर उसके अगले हफ़ते खोलेंगे